वीडियो देखने के चकर में हमने अपने फॉन में TeraBox application को install कर लिया लेकिन हमें डर इस बात का लग रहा है कि हमारा जो data है कहीं leak ना हो जाए हमारा जो data और privacy जो चोरी ना हो जाए किसी और के पास ना चला जाए क्योंकि यह जो application है TeraBox वो एक Chinese application है अगर आप लोगो पता नहीं तो मैं बता देना चाहता हूँ कि मेरा इस चैनल पे वीडियो वाहराल हो गया है जिसमें मैंने आप लोगो बता है था कि टेरा बॉक्स अप्लिकेशन से कोई भी वीडियो को किस तरीके से देख सकते हैं जो टेलिगराम पे वीडियो आते हैं इंस्टागराम पे आते हैं फेस्बूक पे आते हैं फेस्बूक ग्रूप पे आते हैं फेस्बूक पे पेजेस पे आते हैं तो जादा तर जो है लिंक्स जो आप लोगो देखने को मिलता है वो टेरा बॉक्स का ही मिलता है और अगर आप इस वीडियो में वही बात करने वाले हैं अगर आप लोगों ने TerraBox अप्लिकेशन को इंस्टॉल कर लिए तो यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि यह जो अप्लिकेशन है वो बिल्कुल सेफ है काफी सारे मैंने जो इसके जो लोग यूज़ करें उनसे मैंने पूछा कि यह सेफ है नहीं सेफ है बिल्कुल सेफ है आप इसको यूज़ कर सकते हैं देखो फैंस मैं आप एक बात और किलियर का देना चाहता हूँ कि मुझे TerraBox कोई पैसे नहीं मिले कोई यह paid promotion वीडियो नहीं है कि मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि यह मतलब data को leak नहीं करता है ठीक है यह बिल्कुल सेफ है आप इसको यूज़ कर सकते है देखो फैंस यह सेफ इसलिए क्योंकि यहां से काफी सारे लोग काफी अच्छे अच्छे earning भी कर रहे है मैं भी यहां से थोड़ा बहुत earning कर रहा हूँ तो यह अगर यह data वहरा को leak करेंगे तो यह ज़्यादा दिन भाई साब application चलेगा नहीं ठीक है तो यह बिल्कुल सेफ है आप इसको use करना चाहते तो कर सकते हो लेकिन बात यहां पर यह भी निकल के आ जाता है कि यह भाई साब यह Chinese application है तो यहां पर मैं आपको एक चीज बता देना चाहता हूँ कि अगर आप लोग आपके data से ज़्यादा प्यार है और आप नहीं चाहते हो कि Chinese application मेरे phone में रहे तो भाई साब यह आपका matter है आप इसको uninstall भी कर सकते हो इसमें मुझे कोई फरक नहीं पढ़ने वाला आप रखो या ना रखो मेरा काम है बताना मैं आपको बता दिया हूँ कि यह बिलकुल safe है मैं इसको काफी दिनों से use कर रहा हूँ और इस application की मदद से लोग काफी जादा earning भी कर रहे है तो यह बिलकुल safe है यार use कर सकते हो ठीक है अगर आपको data से प्यारत तो आप इसको uninstall भी कर सकते हो आपके उपर है कि आपको इसको चलाना है या फिर uninstall करना है लेकिन यह safe है इतना मैं जरूर बोलूँगा ठीक है तो पसंद आया यह जानकारी पसंद आया तो प्लीज आप इस वीडियो पेक लाइक जरूर कर दीजे और अगर आपने अभी ताइस चैनल को सस्क्राइब नहीं तो सस्क्राइब कर लीजे और जो घंटेक आएकाने उसको भी जरूर प्रैस कर लीजे तो फ्रेंक्स पर वाचिं झाल